हाई अब्रीवन विल्कम और विल्कम बाक टू माई शैनल मैं हूँ दवया और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए रिव्यू लेकर आई हूँ एक ऐसे प्रोड़क्ट का जो की है एक हेल्थ ट्रिंग so basically health drink भी कोई ऐसी वैसी नहीं है क्योंकि मैं भी इस तरीकी की कोई भी चीज नहीं ट्राइ करती हूँ बिना सोचे समझे जाने so मैंने जो ट्राइ किया वो है यह है यह औरिक का वैनिला कॉफी प्रोटीन शेक so आप देख सकते हो यह कुछ इस तरीके का है and मैं बताओं आपको recently मैंने कुछ टेस्ट्स वगेरा कराये थे तो उसके अंदर मेरी अंदर कुछ देफिशिंस ही निकली थी प्रोटीन की तो इसलिए मुझे लगा कि मुझे कुछ इस तरीके का supplement लेना चाहिए ताकि मैं हर टाइम energetic feel कर सकूँ और सारी चीजों को जो है बिना परशान हुए बिना irritate हुए कर सकूँ happily क्योंकि work life को family life को balance करना ना बहुत ही tough हो जाता है छोटे बच्चों के साथ स्पेशली आपकी सारी energy जो है ड्रेन आउट हो जाती हो आप काफी बार बहुत ही irritated feel करते हो बहुत ही चिड़ चिड़े और हरदम एक दम रूट से रहते हो और आपकी behavior में जो इस तरीके की changes आते हैं उनके लिए भी काफी हग तक जो vitamin and proteins की deficiency है वो भी responsible होती है सो मुझे लगा कि क्यों ना एक कोई अच्छी protein drink ट्राइ करी जाए तो बट ना मैंने और भी ट्राइ करी है इससे पहले सो मैंने क्या कर रहा था जो regular drug store वाली होती है वो मैंने प्रोटीन्स ट्राइ किये हैं बट ना वो टेस्ट में इतने अच्छे नहीं होते हैं और वो आधे अधे डब्बे पढ़े रहते हैं ऐसे ही waste हो जाते हैं सो मुझे ना किसी ने रिकमेंड किया कि आप एक बड़ी यह और एक वाला ट्राइ कर कर के देखो सो मैंने इसने जो है ना वैनिला कॉफी प्रोटीन शेक फ्लेवर में मंगा आया सो इसको ना इसके जो benefits है जो मैंने इसमें पढ़े और जो मुझे समझ में आए वो मुझे काफी अछे लगे सबसे पहली बात तो यह कि यह plant-based protein है इसके अंदर जो है देसी खांड है sweetening के लिए जो की बहुत ही अची बात है कोई artificial sweeteners नहीं है इसके अंदर मीठा करने के ल इसके अंदर जो प्रोटीन से हो है plant-based इसके अंदर जो है wheat प्रोटीन है इसके अंदर इसके अंदर जो है pea protein है ठीक है तो इसके अंदर सारे natural ingredient है अच्छे है प्लस एना टेस्ट में भी काफी अच्छा है और इसको बनाना बहुत ही easy है प्लस इसको आपको किस तरीके से ले करके और अगर आपको वेट गेन के लिए इसे लेना है तो आप ते से लिए नर्माल मील के साथ दिन में तीन आम लीजी अपना जैसे आप अपना न ?! दिन में तीन बारी ले लो राम से और क्या कहतay है जो भी हम लोग ये कफी चाय पीते हैं उसके लिए अच्छा और अगर आप इसे वेट लूज करने के लिए ले रहे हो तो आपको इसे दिन में दो बारी लेना है अपना जो मेन मील होते हैं उनको रिप्लेस करके आपको जो है एक सैशे इसका लेना है अपना और आप अराम से जो है इसको as a meal replacement यूज कर सकते हो बिना अपने न्यूट्रि आपको दिखाती हूं कि मैं इसे किस तरीके से बना के पीती हूं इसका सैशे इस तरीके से खोल करके इसको mix कर लेती हो अपने milk के अंदर काफी अच्छी quantity में यह आता है मैं आपको बताती हूं और simply बस आपको इसको इस तरीके से लेना है और इसको आपको अच्छा से खोल लेना है और ना साथ के साथ अगर मैं आपको बताओ नहीं इसका formula एकदम lump free है यह बहुत ही easy lump free हो ज जाते हैं तो खाने पीले टाइम ना ऐसा लगता भी नहीं है मूँ में कि वार यार लंप्स आ रहे हैं लेट मी शो यू तो यू कें सी कि इसमें ना लंप्स नहीं बचे हैं तो ये काफी अच्छा है और बड़ा ही ईजी लिए आप इसको अराम से पी सकते हो टेस्ट में भी काफी अच्छा है ये 35 ग्राम का एक सैशे आता है और ये काफी एक अच्छा हेल्दी ऑप्शन मुझे लगा तो आप लोगों को भी ट्राइ करना हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन से इसका लिंक देख सकते हो और चेक आउट कर सकते हो बहुत ही अमेजिंग ड्रिंक है और आप लोग चाह प्रिकेशन में लेंगे और विडियो को लाइक शेर तो जरूर करना ही है बबाई अब मैं इंजॉय करती हूँ अपना मिल्क और आप लोग भी जाके जो है इसको परचेस कर सकते हो